uttarkashi जिले के नौगांव ब्लॉक में कस्तूरबा गांधी आवासीय भवन में रहने वाले बच्चे Viral की चपेट में आ गए हैं। यहाँ के बच्चे त्वचा संबंध रोग से पीड़ित हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक 100 बेड के आवासीय भवन में लगभग सभी बच्चे इस रोग से पीड़ित हो गए हैं। वहीं एक साथ बीमार पड़ने से बच्चों में दहशत का माहौल है। इस बीमारी से शिकार कुछ बच्चे तो अपने घर भी चले गए हैं। छात्राओं ने बताया कि यहाँ पानी की समस्या लगातार बनी हुई है। नलों में पानी न होने पर हेडपंप से पानी भरकर लाना पड़ता है और पानी को गर्म करने की भी कोई सुविधा नहीं है। वहीं गंदे पानी से नहाने से भी बच्चे इस बीमारी का शिकार हो रहे हैं।
सर हम कहना चाहेंगे कि हम आवासीय बालिका विद्यालय छात्रावास गंगरानी में पढ़ते हैं, जहाँ की सौ बच्चे हैं और यहाँ पर रजाई गद्दे सारे ख़राब हो चुके हैं। अब सर्दी भी आने वाली है, जो कि मतलब बच्चों की तबीयत ख़राब हो रही है बहुत ज़्यादा ठंड की वजह से। कुछ कुछ लड़कियाँ तो घर चली गई है, बहुत सर्दी है सर यहाँ पर, और मुँह हाथ धोने के लिए पानी भी नहीं है और तब इसी कारण सारे बच्चे घर जा रहे हैं।
सर यहाँ सबसे पहले तो मतलब गर्म पानी की मतलब समस्या है और यहाँ लड़के मतलब ठंडे पानी से नहा रहे हैं सर और अब तो सर्दी भी आने वाली सर, अभी भी लड़कियाँ मतलब ठंडे पानी से नहा रही हैं, पच्चीस लड़कियों की तबीयत ख़राब हो गई है और वो घर चले गई हैं। और सबसे पहली बात है जो हैंडपम्प के पास पानी आता भी है, वो इतना गंदा पानी है सर, हमें उससे नहाना पड़ता है, वो ठंडा है और उससे मतलब एलर्जी होती है सर, जिसकी वजह से मतलब लड़कियाँ, पच्चीस लड़कियाँ घर गई हैं।
बताया जा रहा है कि 25 से ज्यादा छात्राएँ अपने घर जा चुकी हैं। वहीं प्रशासन ने जांच के लिए विश्वविद्यालय में वहीं प्रशासन ने जांच के लिए विद्यालय में मेडिकल टीम भेज दी है। टीम मौके पर पहुंच छात्रों का चेकअप कर रही है। वहीं इतने बच्चों के एक साथ बीमार पड़ने से कस्तूरबा विद्यालय की व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़ा हो गया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए uttarkashi से आशीष मिश्रा की रिपोर्ट।